तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप सब भी को सोनी टीवी पर आनी वाले सीरियल बड़ी अच्छे लगते हैं टूके कास्ट के रूइल लाइफ लव पार्टनर से मिलवानी वाले हैं जो कि श्रायद ही आप सब भी जानते होंगे और जानने शाहती हैं तो हमार वडियो के साथ हंते तक बने रहीगा तो चलिए बढ़ते हैं वडियो की तरफ और सबसे पहले बात कर लेते हैं जो के सीरियल में वंदना का करदार निभा रही है उनके रूइल लाइफ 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 शंकर पंड़त है नंबर फूर्थ विनित कुमार चोधरी जो के सीरिल में शशी का करदार निभा रही है इनके रियल लाइफ लाव पार्टनर की बात की जायत इनके पत्नी का नाम अभी लाशा जखर है नमबर फिफ्ट अभीनव कपूर जो के सीरियल में विक्रांत का करदार निभा रही है और इनके रियल आफ लाव पार्टनर की बात की जायत इनके पत्नी का नाम सुभी ग्रॉवर है नमबर सिक्स थें अंच्रुम फक्वी है जोके सीरियल में मेत्री का किरदार नी भा रही है और इनके रियल लाइफ लाव पार्टनर की बाद की जए तुपा तो इंपरनी का नाम Jahaan पीम हजता है नबर एट ते दिश्रा परवार जो के सीरियल में प्रिया का करदार निभा रही है और इनके रियल लाइफ लाओ पार्टनर की बात की जाये तो इनके पती का नाम राहुल वेद्दे है नमबर नाइन्थ प्रणव मिश्रा जो के सीरियल में अक्षे का करदार निभा रही है और इनके रियल लाइफ लाव पार्टनर की बात की जाए तो ये भी सिंगल है नमबर टेन्थ अलिफिया का पाडिया जो के सीरियल में सारा का करदार नी भा रही है और इनके रियल लाइफ लाव पार्टनर की बात की जाये तो ये भी अभी सिंगल है नमबर 11 अभे भरगवा जो के सीरियल में महिंद्र का करदार निभा रही है और इनके रियल लाइफ लव पाटनर की बात की जाये तो इनकी पत्नी का नाम किरण भगवा है नमबर 12 रीना अगरवाल जो के सीरियल में विदिका का किरदार निभा रही है और इनके रियल लाइफ लव पार्टनर की बात की जाया तो इनके पती ये रहे नमबर फोटीन है अचे नागरत जो के सीरियल में अदित्य का करदार निभा रही है और इनके रियल लाइफ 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 पार्टनर की बात की जायती अभी सिंगल है नमबर फोटीन है स्नीहा नामंदनी जो के सीरियल में सीवीना का किरदार निभा रही है और इनके रियल लाइफ लाव पार्टनर की बात की जायत ये भी सिंगल है तो अब आप सभी का क्या किहना है और आपको ये सीरियल कैसा लगता है हमी कमेंट वुक्स में ज़रूर बताईएगा साथ ही अगर आपको हमारे ये वडियो पसंद आया हो तो से लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूलें धन्यवाद